नमस्कार दोस्तों, आपका Dhanvantari Kripa Health Center में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, ये आज का मेरा वीडियो जो है ये शुगर के ऊपर है और ये बहुत लाजमी है सभी के लिए जानना, बहुत ज़रूरी है जो मैं आज आपके सामने ये वीडियो लेके आया हूँ। दोस्तों, जिस घर में बैठा हूँ मैं, ये मेरे दोस्त का घर एक्चुअली, जहाँ मैं वीडियो शूट करता हूँ। तो होता क्या है कि बहुत सारे लोगों की जैसे कई बार शुगर कंट्रोल नहीं हो रही है, गैस बहुत बनती है और कब्ज़ भी होती है। तो दोस्तों, इसके पीछे एक रीज़न हो सकता है और वो रीज़न है पथरी का। और पथरी कहाँ, ये भी मैं आपको बताता हूँ। और दोस्तों, ये जो मेरे दोस्त हैं, इनका भी, इनको भी शुगर है। शुगर तो इनकी कंट्रोल में रहती थी, परंतु इनको गैस और कब्ज़ जो है हमेशा ही रहती थी। अब जो पथरी का रोल हुआ, पथरी क्या करती है, मतलब ये जब भी हमारे पित्ते में, पित्ताशय में पथरी, गाल ब्लैडर जिसको बोलते हैं, इसमें पथरी हो जाती है तो आदमी को ये ज़रूरी नहीं है कि आदमी को पथरी हो गई या थोड़ी सी बन गई और ये दर्द देना शुरू कर देगी। पित्ताशय की पथरी जो है दोस्तों, ये काफ़ी सालों के बाद भी आपको दर्द हो सकती है और इसकी मोटे तौर तौर पर जांच जो है वो अल्ट्रासाउंड से होती है कि जिन लोगों को गैस अधिक बनती है, कॉन्स्टिपेशन रहती है, शरीर में खारिश रहती है, दोस्तों ऐसे लोगों को, और जो विशेष तौर पर शुगर से पीड़ित हैं या फिर जिनको शुगर भी नहीं है, फिर भी ये अल्ट्रासाउंड उनके लिए बहुत ज़रूरी है। क्योंकि जैसे मैंने पहले बताया कि ये दो चार एम एम होने पर ये आदमी को पेन नहीं देता है सालों से। जैसे बहुत सारे लोग बोलते हैं कि मेरे को गैस बहुत बनती है, कब्ज़ होती है, और ये इसकी दर्द जो है जब ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो जाएगी तब आदमी को इसकी दर्द जो है पड़ती है। और इसकी दर्द जो है दोस्तों आगे पीछे दोनों साइडों में होती हैं। जैसे हमारा ये साइड है तो इसकी दर्द जो है लीवर के नीचे ये होती है, तो इसकी जो पेन है फिर बहुत ज़्यादा होती है। और जिन लोगों को अत्यधिक गैस बनती है या जिन लोगों को शुगर है दोस्तों, अपने पित्ताशय की जांच जो है वो ज़रूर करवा लें। मेरी आप सभी लोगों को यही सलाह रहेगी, क्योंकि मैंने ऐसे बहुत सारे पेशेंट देखे हैं कि जिनको शुगर भी है लेकिन पथरी का पता नहीं है, या शुगर ना कंट्रोल होने की दो वजह भी ये भी हो जाती हैं कि आपकी पित्ताशय में पथरी है या फिर आपका लीवर फैटी है। तो मैं सभी माता भाइयों बहनों से ये निवेदन करना चाहूँगा कि जो लोग टाइप वन वाले बच्चे हैं या बड़े हैं, या फिर जो लोग टाइप टू से पीड़ित हैं और जिनको गैस या कब्ज़ ज़्यादा बनती हो, वो एक बार जो है दोस्तों अल्ट्रासाउंड ज़रूर कराना है, क्योंकि ये मेरे नोटिस में बहुत दिनों से बात थी, लेकिन आ, कई बार होता है कि छूट जाती हैं बातें, लेकिन जब अपने ही दोस्त को ऐसी दिक्कत आई तो मैंने इसके ऊपर जो वीडियो है वो बनाना ज़रूरी समझा। तो दोस्तों मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।